बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः में विज्ञान विषय में भोजन, यह कहाँ से आता है, भाग तीन। कक्षा सात में हमारा पर्यावरण विषय में पर्यावरण परिचय व कक्षा आठ में सामाजिक विज्ञान विषय में कैसे, कब और कहाँ तारीखें कितनी महत्वपूर्ण होती हैं।
आज हम क्या करने वाले हैं, अभ्यास प्रश्न करने वाले हैं। मुझे आशा है इनमें से ज़्यादातर प्रश्नों के उत्तर आपको खुद भी देना आएंगे, लेकिन जिनके नहीं आएंगे वो आप यहाँ अच्छे से समझ लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं अभ्यास प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, क्या सभी जीवों को एक ही किस्म के भोजन की आवश्यकता होती है? तो बच्चों, हम इस चीज़ को जान चुके हैं कि सभी जीवों को एक ही प्रकार के भोजन की आवश्यकता नहीं होती है। सभी जीवों को अलग-अलग प्रकार का भोजन चाहिए होता है और उनके भोजन ग्रहण करने की जो आदत है या जो प्रवृत्ति है उसके अनुसार जीवों को अलग-अलग प्रकारों में भी बांटा जाता है। तो बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर हम कैसे देंगे? हम यह कहेंगे कि नहीं, सभी जीवों को एक ही प्रकार के भोजन की आवश्यकता नहीं होती है। और साथ ही आप तीन प्रकार जो हैं जंतुओं के, उनको भी बता सकते हैं कि भोजन ग्रहण करने के आधार पर जंतुओं को शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी में बांटा जाता है। शाकाहारी वे जंतु हैं जो भोजन में सिर्फ पादप पदार्थों को या पादपों को ही ग्रहण करते हैं। मांसाहारी वे जंतु हैं जो भोजन के रूप में अन्य जंतुओं को ग्रहण करते हैं और सर्वाहारी वे जंतु हैं जो पादप उत्पाद और अन्य जंतु दोनों को खाते हैं। कुछ उदाहरण यहाँ लिखे हैं, जैसे शाकाहारी जंतुओं में गाय, हाथी, खरगोश, घोड़ा प्रमुख है। मांसाहारी में शेर, बाघ, छिपकली मुख्य हैं। सर्वाहारी के कुछ उदाहरण कुत्ता, बिल्ली, कौवा, मनुष्य हैं। तो ये बात तो आपको अच्छे से याद हो गई होगी बच्चों। अब आगे चलते हैं। पांच पौधों के नाम लिखिए और बताइए इनके कौन से भाग का उपयोग खाद्य पदार्थ के रूप में किया जाता है। बच्चों, हम ये जानते हैं कि पौधे के अलग-अलग भाग का उपयोग खाद्य पदार्थ के रूप में होता है। आप में से कई बच्चे आसानी से बता पाएंगे कुछ पौधे और उनके भाग जिन्हें हम खाते हैं। यहाँ हमने पांच उदाहरण लिए हैं, आप इनसे अलावा भी कुछ उदाहरण ले सकते हैं। अपने मन में अगर आपको आए कि नहीं ये वाला पौधे का भी तो ये भाग खाया जाता है, तो आप उसको भी अपनी कार्य पुस्तिका में लिख सकते हैं। तो बच्चों, आम का क्या खाया जाता है? फल खाया जाता है। पालक की पत्तियां खाई जाती हैं, ये बात हमने पढ़ी भी थी। आलू का जो भाग हम खाते हैं, आलू के पौधे का जो भाग हम खाते हैं, वो क्या होता है? उसका तना होता है। बच्चों, ये एक आश्चर्यजनक जानकारी है जो आपको याद रखनी है कि आलू का जो हिस्सा, जो आलू आप खाते हैं, वो वास्तव में आलू के पौधे का तना होता है। अब प्याज की बात करें तो प्याज का जो हिस्सा हम खाते हैं वो प्याज की जड़ होती है। उसके बाद गेहूं, जिसका आप रोटी खाते हैं, गेहूं के आटे की रोटी खाते हैं ना आप, तो गेहूं का जिसका आटा बनता है वो क्या होता है? बीज होता है। तो ये पांच मैंने उदाहरण आपको बताए हैं, आप कुछ और उदाहरण भी सोच सकते हैं। आगे चलते हैं बच्चों, कॉलम एक और कॉलम दो का मिलान करना है। कॉलम एक में कुछ चीज़ें दी हैं और कॉलम दो में कुछ चीज़ें लिखी हैं। कॉलम एक में दिया है दूध, दही, पनीर, घी। फिर लिखा है पालक, फूलगोभी, गाजर। फिर लिखा है शेर और बाघ। फिर लिखा है शाकाहारी। तो आप इनको किससे मिलाएंगे? कॉलम दो से मिलाएंगे। मुझे आशा है आप में से सभी बच्चे इस प्रश्न को बिल्कुल सही तरीके से कर पा रहे होंगे। हम आगे देखते हैं बच्चों कि इसका उत्तर कैसे करना है। दूध, दही, पनीर, घी क्या है? सारे के सारे जंतु उत्पाद हैं। पालक, फूलगोभी, गाजर ये सारे सब्जियां हैं। शेर और बाघ क्या करते हैं? दूसरे जंतुओं को खाते हैं। शाकाहारी क्या होते हैं? ऐसे जंतु जो पादप और पादप उत्पाद ही खाते हैं। तो बहुत आसान प्रश्न था बच्चों। अब हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। चौथा प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न है, मजा आएगा आपको इसको हल करने में। दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो बेटा कुछ शब्द दिए हैं यहाँ, शाकाहारी, पादप, दूध, गन्ना और मांसाहारी। फिर खाली स्थान दिए हैं, कुछ कथनों में खाली स्थान दिए हैं। जैसे पहला कथन, बाघ एक रिक्त स्थान है क्योंकि यह केवल मांस खाता है। ऐसे ही अगले चार कथन में भी कुछ ना कुछ रिक्त स्थान दिए हैं। हिरन केवल पादप उत्पाद खाता है इसलिए इसे रिक्त स्थान कहते हैं। तोता केवल रिक्त स्थान उत्पाद खाता है।
जो रिक्त स्थान हम पीते हैं वह गाय, भैंस या बकरी से प्राप्त होता है, इसलिए यह जंतु उत्पाद है। हमें चीनी रिक्त स्थान से मिलती है। ये प्रश्न बहुत आसान था बच्चों, हम इसका उत्तर देखते हैं। तो देखिए, बाघ क्या है? एक मांसाहारी है, क्योंकि यह केवल मांस खाता है। हिरन केवल पादप उत्पाद ही खाता है, तो ये क्या हो गया बच्चों? शाकाहारी हो गया। तोता भी केवल क्या खाता है? पादप उत्पाद खाता है। जो दूध हम पीते हैं वो हमें किस किस से मिलता है? गाय, भैंस या बकरी से मिल सकता है। हमें चीनी कहाँ से मिलती है? गन्ने से मिलती है। बहुत आसान प्रश्न थे ना बच्चों, तो हमने आपका पहला पाठ समझ लिया है।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा सात में हमारा पर्यावरण विषय में पर्यावरण परिचय।
आज अध्ययन कर रहे हैं कक्षा सात की पाठ्य पुस्तक सामाजिक विज्ञान, हमारा पर्यावरण से अध्याय एक, पर्यावरण, जिसके अंतर्गत भाग एक में चर्चा करेंगे पर्यावरण का परिचय। तो प्यारे बच्चों, शुरुआत करेंगे एक छोटी सी कहानी के साथ। सुनोगे ना कहानी? बसरते कॉपी पेंसिल लेके तैयार हो जाइए, गौर से सुनिएगा, एक एक चीज़ को खास तरीके से नोट भी करना है और बहुत सारे पर्यावरण के रहस्य हैं जिनको आज हम सुलझाने वाले हैं। ये जो पर्यावरण की पुस्तक है ये भूगोल से संबंधित है। शुरुआत करेंगे आप ही के जैसा एक बालक जिसका नाम क्या है, रवि। वो कहाँ जा रहा है? विद्यालय जा रहा है। कब? ग्रीष्म अवकाश के बाद, जब लंबी छुट्टियां खत्म होती है तो स्कूल जाता है। तो क्या देखता है कि स्कूल के बगल का जो मैदान है उसकी खुदाई हो चुकी है। ये देखिए, ये रवि है, कहाँ जा रहा है? स्कूल। क्या हो चुकी है देखिए, रवि स्कूल जा रहा है, उसके स्कूल के निकट के खेल के मैदान की क्या हो चुकी है? खुदाई हो चुकी है। आगे वह देखता है पड़ोस के लोगों ने उसको बताया कि यहाँ पर अनेक फ्लैटों वाली इमारत बनेगी। बड़ा दुखी होता है, ये बात अपने सहपाठियों को कहता है। दुखी होने का कारण मैं बताऊं क्या है? पर्यावरण नष्ट हो गया है। उसके अड़ोस पड़ोस बहुत सारी चीज़ें थी। उस मैदान में क्या था? घास का मैदान था, तितलियां थी, गेंदे के फूल हुआ करते थे और बाग बगीचा होता था। ये सब क्या हो गया? और ख़ास एक चीज़ थी जहां रवि अपने साथियों के साथ खेला करता था, वो सब नष्ट हो गया था। ये बात उसके दिमाग में थी। चलता गया और फिर दैनिक प्रार्थना में देखिए मैदान खुदाई होगी। कुछ खास चीज़ें हैं जिनको यहाँ आपको नोट करना है, वो आगे काम आएंगी। क्या क्या है देखिए एक बार, फ्लैट है, इमारत है, मैदान है, विशाल मैदान आ गया, मुलायम घास, गेंदे के फूल, ये सब। तो ये बात सहपाठी, ये कुछ ऐसी खास बातें हैं, इन सब बातों को मैं बाद में जोड़ूंगा, ये सब बहुत काम आएंगे आपके किसको, पर्यावरण को समझने में। फिर ये बात क्या होता है, उनके प्रधानाध्यापक जी आते हैं, वो प्रार्थना सभा में क्या कहते हैं, देखो हमारा पर्यावरण कैसे बदल रहा है। अब ये बात कहीं उसके दिमाग में रवि के थी। अब ये जब सवाल कोई होता है तो आप किससे पूछते हैं, आप अपने शिक्षक से पूछते हैं, गुरुजी से पूछते हैं। और ये देखिए गुरुजी समझा रहे हैं पर्यावरण क्या है। तो प्यारे बच्चों, आज हम इसी पर्यावरण के बारे में बात कर रहे हैं। पर्यावरण बहुत आसान शब्द है, कोई इतना कठिन नहीं है, तो गौर से सुनिएगा। पर्यावरण जो शब्द है इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है? फ्रेंच भाषा के शब्द एनवायरनिया से हुई है। फ्रेंच ये क्या है? एक जबान है, भाषा है। कहाँ बोली जाती है? फ्रांस में बोली जाती है। भारत के जैसे एक देश है फ्रांस, कहाँ है? विश्व के महाद्वीपों को, उसमें क्या है, एक देश है यूरोप में, उसका नाम क्या है? फ्रांस। और फ्रांस की जो बोली है, भाषा है, उसका नाम क्या है? फ्रेंच। और फ्रेंच शब्द क्या है? एनवायरनिया। एनवायरनिया शब्द का मतलब होता है पड़ोस। और एनवायरनिया शब्द से ही अंग्रेजी शब्द क्या बना है? एनवायरमेंट। ये देखिए फ्रेंच भाषा का शब्द एनवायरनिया, और एनवायरनिया से क्या बन गया? एनवायरमेंट, एनवायरमेंट। ये देखिए इस एनवायरनिया और यहाँ पर एम ई एन टी लगा दो तो क्या बन गया? एनवायरमेंट। एनवायरमेंट किसको कहते हैं? पर्यावरण का अंग्रेजी रूप है एनवायरमेंट। अब इसका तात्पर्य क्या है, नोट कीजिएगा, जिसका तात्पर्य पृथ्वी पर जीवन की उपयुक्त दशाओं के लिए मूल आधार। वो मूल आधार कौन-कौन से हैं? वो है हवा, पानी, भोजन, रहने के लिए भूमि और आदर्श जलवायु। अब ये तो रही इसकी उत्पत्ति। किसकी? पर्यावरण शब्द उत्पत्ति कहाँ से हुई? फ्रेंच भाषा हमने पढ़ी। परंतु अब ये शब्द हिंदी में तो हम इसको क्या बोलते हैं? एनवायरनमेंट तो अंग्रेजी शब्द हो गया, हिंदी में इसको बोलते हैं पर्यावरण। तो पर्यावरण कैसे बना उसको भी तो देख ले थोड़ा सा। पर्यावरण दो शब्दों से मिलकर बना है, संधि विच्छेद तो पढ़े हैं ना संस्कृत में। तो पर्यावरण जो शब्द है उसको हम क्या करते हैं, दो भागों में विभाजित कर लेते हैं, परि प्लस आवरण, प्रकृति का आवरण। परि मतलब पड़ोस, हमारे अड़ोस पड़ोस में। अब मेरे अड़ोस पड़ोस में क्या है? स्मार्ट बोर्ड है, कैमरा है, घड़ी है, ठीक है, लाइटें हैं, ये मेरा पर्यावरण है। आप क्या है, आप देख रहे हैं, आप मोबाइल में देख रहे हैं, अड़ोस पड़ोस में आपके गायें बंधी हुई हैं, कुछ पेड़ पौधे हैं, हरियाली है, खेत हैं, ये आपका पड़ोस है। तो ये सारे हमारे क्या हैं, अड़ोस पड़ोस हैं, जो हमारी दैनिक आवश्यकताएं हम इन्हीं से तो जुड़ी हुई हैं, और यही हमारा क्या होता है, पर्यावरण होता है। देखिए क्या क्या है, यही तो प्रकृति का आवरण है। इसमें क्या है, अभी बात की थी, हवा, पानी, भूमि, जलवायु, वनस्पति और भूदृश्य, और ये सभी मिलकर क्या बनते हैं, ये जीवन की महत्वपूर्ण आवश्यकताएं होती हैं।
अब प्यारे बच्चों, प्रकृति जो है उसके अड़ोस पड़ोस में अभी जो हमने बातें की, रवि की कहानी से सुनिए क्या क्या बातें की थी। एक फ्लैट था, एक विशाल मैदान था, घास का मैदान था, प्रधानाचार्य थे, स्कूल था, ठीक है, पड़ोस के लोग थे, ठीक है, शिक्षक था, क्लासरूम है, मतलब आपकी कक्षाएं हैं। ये सब क्या हैं? ये सभी क्या हैं? ये प्रकृति का पर्यावरण है। और उस पर्यावरण को अगर अपन देखें तो उसमें बहुत सारे घटकों में हमने बांट दिया है, अपनी आवश्यकता के अनुसार हमने उसको तोड़ दिया है, टुकड़ों में बांटा है। तो वो क्या कहलाते हैं? पर्यावरण के घटक कहलाते हैं। ये देखिए पर्यावरण के घटक। तो मूल रूप से पर्यावरण के घटकों को हम तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं। कितने भागों में? तीन भागों में। पहला प्राकृतिक पर्यावरण, दूसरा मानव, तीसरा मानव ने ही क्या बनाया? मानवीय वातावरण, मानवीय पर्यावरण या मानव निर्मित पर्यावरण। ये मानव ने ही बनाए हैं। अब बारी बारी से इनको थोड़ा सा देख लेते हैं क्या क्या है ये। देखिए प्राकृतिक पर्यावरण क्या है? जलमंडल, स्थलमंडल, वायुमंडल और जैवमंडल। ये तीनों और ये तीनों से मिलकर क्या बना है? जैवमंडल। आगे के वीडियो में इस पे बहुत गहनता से चर्चा करने वाले हैं, जिनको निरंतर आप लोग देखते रहेंगे। आगे चलिए, तो अब एक महत्वपूर्ण, ये तो प्रकृति की चीज़ें हो गई, हवा, पानी, भूमि, जल, ये सब प्राकृतिक चीज़ें हो गई, पेड़ पेड़ पौधे, जीव जंतु। पर अब मानव भी है इस प्रकृति, इस पृथ्वी पर। तो पृथ्वी पर जब मानव है तो मानव क्या करता है? एक व्यक्ति के रूप में, व्यक्ति से उसका फिर परिवार, परिवार से उसका समुदाय। अब वो कहीं रहता है तो उसका धर्म भी है, उसकी आर्थिक क्रियाएं हैं, उसकी वाणिज्यिक क्रियाएं हैं, उसकी सामाजिक क्रियाएं हैं, उसकी राजनीतिक क्रियाएं हैं, ये सब क्रियाएं मानव से जुड़ी हैं। अब इन सभी क्रियाओं को वो पूरा करने के लिए क्या करता है? कुछ ना कुछ प्रकृति के साथ क्या करता रहता है, ये प्राकृतिक पर्यावरण इससे तालमेल करता है और एक नए पर्यावरण का निर्माण करता है। वो नया पर्यावरण क्या कहलाता है? मानवीय पर्यावरण। तो समझ गए, प्राकृतिक पर्यावरण है जिसके अंतर्गत जलमंडल, वायुमंडल, स्थलमंडल, जैवमंडल और जैवमंडल जहां जीवन संभव है। अब मानव है, मानव की ये विभिन्न उससे संबंधित क्रियाएं हो गई। अब मानव उन क्रियाओं को पूरा करने के लिए क्या करता है? एक नए पर्यावरण का निर्माण करता है जिसको कहते हैं मानवीय पर्यावरण। अब मानवीय पर्यावरण के अंतर्गत क्या करता है? ये सब, ये कुछ उदाहरण हैं, ऐसे अनगिनत उदाहरण हैं जिनकी तालिका आप बना सकते हो और होमवर्क में बनानी भी है, आपकी पुस्तक में दिया गया है। तो क्या है, मानव ने क्या बनाए? पार्क है, इमारत है, पुल है, सड़क है, स्मारक है, स्कूल है, ठीक है, गांव देहात हैं, गांव में मकान है आपका, गाड़ियां हैं, कल कारखाने हैं, ये सब मानव ने ही तो निर्मित किए हैं। तो प्यारे बच्चों, आज हमने बड़े रोचक ढंग से पर्यावरण के अर्थ को समझा, उसके घटकों को जाना।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा आठ में सामाजिक विज्ञान विषय में कैसे, कब और कहाँ तारीखें कितनी महत्वपूर्ण होती हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं हमारी इस पाठ्यपुस्तिका को। सबसे पहले देखते हैं कि इसकी विषय वस्तु क्या है। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं आज का फर्स्ट अध्याय, जिसका नाम है कैसे, कब और कहाँ। बड़ा इंटरेस्टिंग है हमारे ये चैप्टर, क्योंकि इस चैप्टर के थ्रू हम ये समझेंगे कि इतिहास एक उबाऊ विषय बिल्कुल नहीं है। हम ये मानते हैं ना कि इतिहास कैसा विषय है, बहुत ही बोरिंग विषय है, क्योंकि इसमें तिथियों को याद करना पड़ता है। तो उसी चीज़ का सॉल्यूशन बताएगा हमें ये चैप्टर कि इतिहास का संबंध केवल दिनांक से नहीं होता है, तिथियों से नहीं होता है। इतिहास में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनसे हमें वर्तमान का और अतीत का पता चलता है। यानी हर एक विषय वस्तु का, हर एक व्यक्ति का, हर एक देश का, समाज का अपना एक इतिहास होता है। इतिहास के माध्यम से हमें जानने को मिलता है कि समाज पहले कैसा था और अब कैसा है, यानी विकास किस तरीके से हुआ। इसी के साथ ही हम जानेंगे कि इतिहासकार जो इतिहास लिखते हैं उनके स्रोत क्या होते हैं, कहाँ-कहाँ से वो जानकारियाँ जुटाते हैं। यानी पूरी तरह से ये चैप्टर केंद्रित है कि इतिहास में आखिरकार क्या अध्ययन किया जाता है। बच्चों सबसे पहले हम हमारे चैप्टर का टॉपिक लेते हैं, तारीखें कितनी महत्वपूर्ण होती हैं। जैसा कि मैंने बताया कि हमारे मस्तिष्क में क्या एक दृष्टिकोण बना हुआ है कि इतिहास में तो तारीखें याद करनी होती हैं, कब कौन सा राजा बना, कब किस राजा का विवाह हुआ, कौन से राजा ने कब कब कौन सा युद्ध लड़ा, सिर्फ इन्हीं चीज़ों के इर्द गिर्द इतिहास घूमता है। लेकिन नहीं, इतिहास तारीखों से कहीं आगे है। इतिहास न केवल तारीखों की बात करता है बल्कि समय अवधि की भी बात करता है। जैसे कि हमने क्लास सेवन्थ में पढ़ा था मध्यकाल को, उसमें हमने देखा सल्तनत काल और मुगल काल। तो क्या हम किसी विशेष दिनांक में अध्ययन करते हैं सल्तनत काल का? नहीं ना, बल्कि एक जो पूरा टाइम पीरियड है, एक समय अवधि है, उसके तहत हम सल्तनत काल का और मुगल काल का अध्ययन करते हैं। साथ ही इतिहास हमें ये भी बताता है कि पहले के समय में जो शासन व्यवस्था थी वो कैसी थी, लोगों का सामाजिक रहन-सहन कैसा था और वर्तमान में कैसा है। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या लिखा हुआ है हमारी पाठ्यपुस्तिका में कि इतिहास अलग-अलग समय पर आने वाले बदलावों के बारे में बताता है। यह हमें बताता है कि पहले कैसा था और आज कैसा है, यानी तुलना करके हम अध्ययन कर सकते हैं। इसका संबंध इस बात से है कि अतीत में चीजें किस तरह की थी और उनमें क्या-क्या बदलाव आए।
हालांकि प्रारंभ में जो इतिहासकार थे वो दिनांकों पे फोकस करते थे, यानी दिनांक तिथियों पे ज़्यादा जोर देते थे, क्योंकि युद्ध व बड़ी घटनाओं के ब्यौरे को ही इतिहास माना जाता था। क्या समझा जाता था कि जो बड़ी-बड़ी घटनाएं हैं, समाज को, देश को प्रभावित कर रही हैं, उनको तिथिवार लिखना ही इतिहास है। जैसे कि कब किसी राजा की ताजपोशी हुई, उसका विवाह कब हुआ, उसने लड़ाई कब हुई, और इस तरह की घटनाओं के लिए निश्चित तिथि भी बताई जा सकती थी। परंतु धीरे-धीरे इतिहास में परिवर्तन हुआ। इतिहास में कई ऐसे मुद्दे हैं जिनके लिए कोई स्पष्ट तिथि नहीं हो सकती। उदाहरण हम देंगे, जैसे कि सुबह-सुबह हम उठते हैं, क्या लेकर आते हैं? अखबार लेकर आते हैं। चाय की चुस्की के साथ अखबार पढ़ते हैं, और जब हम अखबार पढ़ते हैं तो हमारे दिमाग में एक प्रश्न जरूर आता है कि पहले के समय क्या अखबार होता था? अगर अखबार नहीं था तो लोगों की दिनचर्या कैसी थी, और फिर कब अखबार का विकास हुआ, कब न्यूज़पेपर का विकास हुआ। तो न्यूज़पेपर का, अखबार का विकास किसी एक दिनांक विशेष को तो नहीं हुआ होगा। इसी तरह जब हम चाय की चुस्की खुद लेते हैं या सड़क के किनारे बैठे लोगों को चाय की चुस्की लेते हुए वार्तालाप करते हुए देखते हैं, तो हमारे मन में जरूर से एक प्रश्न कौंधता है कि चाय का आविष्कार कब हुआ। तो हम इसके लिए भी कोई निश्चित तिथि नहीं बता सकते हैं कि फलाना तिथि को चाय का आविष्कार हुआ होगा। दोनों उदाहरणों के द्वारा ये समझाया गया है कि इतिहास केवल तिथि पे ही फोकस नहीं करता है, बल्कि इतिहास में अनेक ऐसे मुद्दे होते हैं जिनके लिए समय अवधि को आधार माना जाता है कि एक निश्चित टाइम पीरियड में धीरे-धीरे चाय का विकास हुआ, धीरे-धीरे लोग चाय के आम जीवन का, उनके पेय पदार्थों का हिस्सा बनी। इसी तरह से जब हम ट्रेन में यात्रा करते हैं, रेलगाड़ी में जाते हैं, छुक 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 रेलगाड़ी में हमें बहुत ही अच्छा महसूस होता है। तब भी हमारे मन में ये क्वेश्चन आता है कि रेलगाड़ी का आविष्कार किस दिनांक को हुआ। तो हम कह सकते हैं कि रेलगाड़ी का किसी निश्चित तिथि को आविष्कार नहीं हुआ, बल्कि ये धीरे-धीरे विकास का परिणाम है। यानी एक समय अवधि हम इसके लिए बता सकते हैं कि कब लोगों ने चाय पीनी शुरू की होगी, या हमारे देश ने जो आज़ादी प्राप्त की अंग्रेजों से, औपनिवेशिक शासन से, तो वो किसी एक दिन तो नहीं प्राप्त की होगी, एक निश्चित समय अवधि में ही उन्होंने ये कार्य किया होगा। तो ये हमने देखा कि इतिहास में केवल तिथि ही महत्वपूर्ण नहीं होती है। अब ये आता है क्वेश्चंस कि अगर कुछ तिथियां इंपॉर्टेंट होती हैं, जैसे कि हम जब अ, अध्यापन करवाते हैं तो बच्चों को बताते हैं कि ये तिथि इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इनको ध्यान म-, नहीं रखना। तो अगर कुछ तिथियां होती भी हैं तो कैसे पता लगता है कि ये तिथि महत्वपूर्ण है?
तो कुछ तारीखों को महत्वपूर्ण मानने का पैमाना होता है, कहीं दूर नहीं जाते हैं, हम हमारा खुद का ही एग्जाम्पल लेते हैं। अच्छा, कौन ऐसा बच्चा होगा जिसे अपना जन्मदिन याद नहीं होगा? हर एक को अपना जन्मदिन याद रहता है। क्यों रहता है भाई? क्योंकि हम उस दिन पैदा हुए थे, हमारा उस दिन इस धरती पर अवतरण हुआ था, हमारे लिए वो तिथि बहुत ही महत्व रखती है। लेकिन यदि मैं आपसे पूछूं कि मेरी जन्म तिथि क्या है या आपके पड़ोस में बैठे हुए किसी दूसरे या तीसरे बच्चे की जन्म तिथि क्या है, तो आप उससे अनभिज्ञ होंगे, आपको उसकी बर्थडे की, उसकी डेट ऑफ बर्थ की जानकारी नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि वह व्यक्ति विशेष आपके लिए उतना महत्व नहीं रखता है। इसलिए इतिहास में उन चीज़ों की तिथि महत्वपूर्ण होती हैं जिन लोगों ने, जिन व्यक्तियों ने या जिन संस्थाओं ने समाज पर व्यापक प्रभाव डाला या उन घटनाओं ने जिन्होंने समाज को प्रभावित किया, उन घटनाओं को, उन व्यक्तियों की तिथियों को महत्वपूर्ण माना जाता है। ये देखिए, कुछ तारीखें इसलिए महत्वपूर्ण होती हैं क्योंकि हम कुछ खास घटनाओं को महत्वपूर्ण मानकर चलने लगते हैं और जैसे ही हम हमारा सब्जेक्ट चेंज करते हैं, हमारा विषय चेंज करते हैं, कुछ दूसरी तारीखें महत्वपूर्ण हो जाती है। यानी अलग-अलग क्षेत्र के हिसाब से अलग-अलग तारीखें महत्वपूर्ण होती हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं बुक में कि जिस प्रकार से हम देखें कि इतिहास में हम ये नहीं कह सकते कि इतिहासकार ने जिस दृष्टिकोण से चीज़ों को दिखाया है वह दृष्टिकोण बिल्कुल निष्पक्ष है, क्योंकि इतिहासकार का अपना एक पर्सपेक्टिव होता है, अपना एक सोचने का तरीका होता है, उसी अनुसार से वह चीज़ों को दिखाता है। जैसे कि जब भारत में औपनिवेशिक शासनकाल था, इससे अगला टॉपिक हम औपनिवेशिक शासन को ही डिस्कस करेंगे कि औपनिवेशिक शासन किसे कहा जाता है। तो जब भारत पर अंग्रेजों का शासन था तो उस वक्त भारत में गवर्नर जनरल रूल करते थे। तो हम देखते हैं कि प्रथम गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स से लेकर जो अंतिम अंतिम वायसराय थे लॉर्ड माउंटबेटन, उन तक काफ़ी कुछ इतिहास लिखा गया उन गवर्नर जनरल के कार्यकाल के बारे में, जिसमें बीच में रिपन भी आए, लॉर्ड कर्जन भी आए, इन सभी के बारे में काफ़ी कुछ इतिहासकारों ने लिखा। लेकिन यह इतिहास गवर्नर जनरल के जीवन के इर्द गिर्द ही चलता है, उसमें हमें भारतीय गतिविधियों की झलक दिखाई नहीं देती है। क्या कहना चाह रहा है बुक में, क्या आपको समझाने की कोशिश की गई है? यही बताने की कोशिश की गई है कि जो इतिहास लिखा जाता है वो संपूर्ण नहीं होता है। कई बार हम देखते हैं कि इतिहासकार एक ही पक्ष को दिखा पाता है, दूसरा पक्ष वंचित रह जाता है। जैसे कि गवर्नर जनरल के कार्यकाल को इसमें बताया गया है, तो एक समय अवधि की जैसे कि लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल की जो समय अवधि, उस दौरान क्या-क्या परिवर्तन हुए, गवर्नर जनरल ने क्या-क्या उस वक्त नीतियाँ लागू की। अब यदि एक ब्रिटिश इतिहासकार है तो वह कोशिश करेगा कि गवर्नर जनरल के कार्यकाल को बढ़ चढ़ करके दिखा सके। वह भारतीय जो आम समुदाय है, भारतीय जो लोग हैं, उस समय किस पीड़ा से गुजर रहे हैं, औपनिवेशिक शासनकाल के दौरान उनके जीवन में क्या परिवर्तन हुआ है, वह उस चीज को नहीं दिखा पाएगा। इसलिए इतिहास विषय का अध्ययन करते वक्त हमें निष्पक्ष रहना चाहिए, हमें चीजों को समझने की कोशिश करनी चाहिए। तो अभी तक हमने दो चीजें डिस्कस की कि इतिहास केवल तिथि से संबंधित नहीं होता है। कुछ तिथियां मानते हैं कि महत्वपूर्ण होती है, लेकिन कई ऐसे मुद्दे होते हैं जिन्हें हम विशेष तिथि नहीं दे सकते हैं, उन्हें हम समय अवधि के माध्यम से ही समझते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ जो प्रथम गवर्नर जनरल है वॉरेन हेस्टिंग्स, इसको दर्शाया गया है। इसके अलावा हमारी बुक में कुछ पिक्चर्स भी दी गई हैं। पिक्चर्स के माध्यम से ये समझाने की कोशिश की गई है कि जो चित्र होते हैं वो भी चित्रकार के भावों की अभिव्यक्ति करते हैं और उस समय के इतिहास को समझाने की कोशिश करते हैं। अब हमारा अगला टॉपिक है, जैसा कि मैंने बताया कि इतिहास में केवल दिनांक ही नहीं होती हैं, तारीखें ही नहीं होती हैं कि हम रटने बैठ जाएं कि यही इतिहास है। नहीं, इतिहास उससे कहीं आगे है। और जब हम बात करते हैं कि समय अवधि कि एक निश्चित टाइम पीरियड होता है, उस दौरान हम अध्ययन करते हैं, तो क्वेश्चन ये उठता है कि ये जो समय अवधि है, इस समय अवधि का निर्धारण कैसे किया जाएगा। जैसे अभी तक हम इतिहास को पढ़ रहे हैं प्राचीन काल, मध्यकाल और आधुनिक काल के आधार पे। इसी तरह से कई अन्य इतिहासकार हैं जो कि अलग-अलग आधारों पे समय अवधि निर्धारित करते हैं और उसी के अनुसार इतिहास का अध्ययन करते हैं। तो हम देखते हैं, हमारी बुक में दे रखा है सबसे पहले जेम्स मिल के वर्गीकरण को। सबसे पहले जेम्स मिल कौन थे? तो जेम्स मिल 1817 में स्कॉटलैंड के अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक थे जेम्स मिल। इन्होंने एक विशाल, तीन विशाल खंडों में एक पुस्तिका लिखी, एक किताब लिखी। उस किताब का नाम है a history of British India, British Bharat का इतिहास। क्यों कहा गया है ब्रिटिश भारत? क्योंकि उस वक्त भारत पर ब्रिटिश का ही शासन था, तो इसलिए इनकी बुक को याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। A history of British India नामक पुस्तक किसने लिखी? तो किसने लिखी बच्चों? जेम्स मिल ने लिखी। और जेम्स मिल कौन थे? स्कॉटलैंड के अर्थशास्त्री थे और राजनीतिक दार्शनिक थे। इन्होंने अपनी ये जो किताब जो कि उन्होंने तीन विशाल खंडों में लिखी थी, बड़े-बड़े तीन खंडों में इसको लिखा था, इन्होंने अपनी किताब में भारत के इतिहास को, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपके क्वेश्चन भी है, जेम्स मिल ने भारतीय इतिहास का वर्गीकरण किस आधार पे किया? तो उन्होंने भारत के इतिहास को हिंदू, मुस्लिम व ब्रिटिश तीन कालखंडों में बांटा।
अब जरा सोचिएगा, क्या ऐसी चीज रही होगी जेम्स मिल के मस्तिष्क में कि उन्होंने इस आधार पे भारतीय इतिहास का वर्गीकरण किया, हिंदू, मुस्लिम व ब्रिटिश। तो इसके लिए उन्होंने आधार माना कि जब अंग्रेज भारत में आए थे उससे पहले यहाँ राजाओं का शासन था। हमने देखा सल्तनत काल, मुगल काल। तो इन्होंने ये अपना दृष्टिकोण बनाया कि जो यहाँ पे राजा कर रहे थे शासन, तो राजा अगर हिंदू है तो हिंदू काल, राजा मुस्लिम है तो मुस्लिम काल, और जब ब्रिटिशर्स यहाँ पे आ गए, अंग्रेज यहाँ पे आ गए, तो वो ब्रिटिश काल हो गया। ये देखिए, मिल के अनुसार अंग्रेजी राज से पहले भारत में हिंदू व मुसलमान तानाशाहों का राज चलता था। तानाशाह क्यों कहा गया है? राजा को तानाशाह कहा गया है कि राजा ही सभी शक्ति का स्वामी होता था, इसलिए इन तानाशाहों का ही शासन चलता था। मिल आगे लिखते हैं कि इस आधार पे ये बांट तो रहे हैं, वर्गीकरण तो कर रहे हैं, लेकिन आगे अपने विचार भी रख रहे हैं। क्या विचार हैं जेम्स मिल के? जेम्स मिल ये कह रहे हैं कि अंग्रेजों के आने से पहले भारतीय जो ये भारत देश है ये पूरी तरह से अंधकार में डूबा हुआ था। यहाँ पे लोगों में धार्मिक बैर थे, जाति के बंधन थे, अंधविश्वास का बोलबाला था, ये उनकी राय थी। लेकिन क्या वास्तव में भारत में ऐसा था? नहीं था। लेकिन जेम्स मिल का ये अपना दृष्टिकोण था कि भारत में तो धार्मिक जातिगत अनेक बंधन थे, अंधकार का दौर था, और जो ये ब्रिटिश हुकूमत यहाँ पर आई है ये भारत की सभ्यता संस्कृति को आगे बढ़ाने के लिए आई है, भारत की सभ्यता को, यहाँ की पिछड़ी हुई जनता को प्रकाश दिखाने के लिए आई है। उनकी राय में ब्रिटिश शासन भारत को सभ्यता की राह पर ले जा सकता है, इसलिए उन्होंने भारत में यूरोपीय शिष्टाचार, कला संस्थाओं और कानूनों को लागू करने की बात कही। इतिहास की इस धारणा में अंग्रेजी शासन को सभ्यता का प्रतीक माना गया है।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग यूनिसेफ, Starlight aid India foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
इस बात में जेम्स मिल के विचारों से हमें दो बात समझ में आई। क्या क्या? एक तो ये कि भाई वर्गीकरण किया है तो इतिहासकार ने खुद के दृष्टिकोण से किया है, लेकिन इतिहासकार का दृष्टिकोण हमेशा सही हो ये नहीं हो सकता, क्योंकि हर एक व्यक्ति का सोचने का अपना तरीका होता है।
बच्चों, आपको ये कार्यक्रम कैसा लगा? अपना सुझाव अवश्य दें।
तो आ गया क्वेश्चन कि क्या इस तरह की धारणा को स्वीकार किया जा सकता है?
कार्यक्रम से संबंधित आपके मन में यदि कोई सुझाव आता है या किसी भी तरह की कोई शंका है आपको, तो हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं।
क्या मिल ने भारतीय इतिहास का जो वर्गीकरण किया उसे ज्यों का त्यों स्वीकार किया जा सकता है?
हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot SHIKSHADARSHAN बीस इक्कीस at the rate Gmail dot com और डाक का एड्रेस है निदेशक राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur तीन एक तीन शून्य शून्य एक।
तो आंसर होगा नहीं, क्योंकि हम राजा के आधार पे किसी भी देश के इतिहास को हिंदू या मुस्लिम यानी धर्म के आधार पे नहीं बांट सकते हैं, क्योंकि इतिहास उठा करके देख लो, आप अतीत के पन्ने पलट के देख लो, प्राचीन भारत में अनेक ऐसे शासक हुए जिनके अलग-अलग धर्म थे, एक जैसे धर्म नहीं थे। और हम ये भी नहीं कह सकते कि उस समय में ये दो धर्म ही चलते थे, ठीक है। तो इस दौर में इन धर्मों के अलावा भी कई धर्म होते थे। तो कुल मिला के ये बात निकलती है कि किसी युग को उस समय के शासक के धर्म के आधार पे तय नहीं किया जा सकता है। अब आती है एक दूसरे वर्गीकरण की बात, जिसे सामान्यतः इस्तेमाल किया जाता है, प्राचीन काल, मध्यकाल व आधुनिक काल में वर्गीकरण। तो कुछ इतिहासकारों ने भारतीय इतिहास को प्राचीन, मध्य व आधुनिक काल में बांटा है, लेकिन जो ये विचारधारा है ये भी पश्चिमी विचारधारा से प्रेरित है। अब ये पश्चिमी विचारधारा क्या है? जब हम संसार का मानचित्र देखते हैं तो संसार के मानचित्र में सात महाद्वीप हैं, इतनी जानकारी तो है आपको। यहाँ पर जो ये एशिया महाद्वीप है, अफ्रीका महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप, तो ये जो पृथ्वी का हिस्सा है ये पूर्वी और इधर है पश्चिमी, और पश्चिमी महाद्वीप में आ जाते हैं यूरोप वगैरह। तो ये जो विचारधारा है ये भी पश्चिमी विचारधारा से ही प्रेरित है, क्योंकि ये माना गया कि जो पश्चिमी देश हैं इन्होंने ही समानता, स्वतंत्रता, लोकतंत्र, विज्ञान, तर्क जैसे आधुनिक विचार दिए थे और इसी आधार पे इसको आधुनिक काल नाम दिया गया। लेकिन क्या ये वर्गीकरण सही है? आधुनिक काल की इस अवधारणा को बिना सोचे समझे, बिना तर्क की कसौटी पर कसे क्या अपनाया जा सकता है? क्योंकि हम ये कह सकते हैं कि जब अंग्रेजों ने भारत पर शासन किया तो यहाँ की जनता से पूछकर देखो कि क्या उनके साथ समानता का व्यवहार हो रहा था, क्या उन्हें स्वतंत्रता मिली हुई थी, क्या उन्हें लोकतंत्र में उपलब्ध सुविधाएं दी गई थी? नहीं। तो हम कैसे कह सकते हैं कि भारतीय इतिहास प्राचीन, मध्य और आधुनिक काल, और आधुनिक काल भी वह है जब अंग्रेज भारत आए थे, तो हम इस वर्गीकरण को भी पूरी तरह से उचित नहीं ठहरा सकते हैं, क्योंकि अंग्रेज जब भारत आए थे उस समय भारतीय जनता को ये जो आधुनिक विचार हैं, समानता, स्वतंत्रता, ये सब प्राप्त नहीं हुए थे। तो बच्चों, हम एक वीडियो में ही पूरा चैप्टर कवर करने वाले हैं। हमने अभी तक समझा कि कौन सी तारीखें महत्वपूर्ण होती हैं, समय अवधियों का निर्धारण किस तरह से किया जाता है। अब हम समझ लेते हैं कि ये औपनिवेशिक शासन क्या होता है। सिंपली मैं आपको समझाना चाहूँ, जब कोई एक शक्तिशाली देश किसी निर्बल देश को के ऊपर अधिकार कर लेता है, और अधिकार भी एक दृष्टिकोण से नहीं बल्कि उस देश के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक सभी क्षेत्रों पर अपना वर्चस्व स्थापित कर लेता है, तो हम इसे कहते हैं क्या है ये? ये औपनिवेशिक शासन है। जो निर्बल देश है, कमजोर देश है, वो तो हो गया उपनिवेश, और जिसने कब्जा किया है, जिसने नियंत्रण किया है, वो हो गया औपनिवेशिक शक्ति। तो अंग्रेज औपनिवेशिक शक्ति का प्रतीक थे और भारत उनके, भारत जो देश था वो उनका उपनिवेश था।
उपनिवेशवाद के तहत किसी क्षेत्र व वहाँ के नागरिकों पर राजनीतिक, आर्थिक व सामाजिक नियंत्रण बनाया जाता है। और ये नियंत्रण किसी एक तिथि को नहीं होता है कि अंग्रेज आए और घोषणा कर दी कि भारत तो हमारे अधीन है, ऐसा नहीं होता, बल्कि यह दीर्घकालीन जो प्रक्रिया है उसका प्रतिफल होता है। भारत में अंग्रेजों ने यहाँ के जो स्थानीय शासक थे उनको दबाया धीरे धीरे। चैप्टर सेकंड में हम पढ़ेंगे कि किस तरह से आंग्ल मैसूर युद्ध हुए, आंग्ल मराठा युद्ध हुए, आंग्ल सिख युद्ध हुए और धीरे धीरे अंग्रेजों ने किस तरह से भारत पर अपना वर्चस्व स्थापित किया। तो वो पूरी कहानी हम चैप्टर सेकंड में डिस्कस करेंगे। तो भारत में अंग्रेजों ने स्थानीय शासक को दबा करके अपना शासन स्थापित किया। धीरे धीरे भारतीय अर्थव्यवस्था, समाज पर अपना नियंत्रण स्थापित किया। अपने खर्चों को पूरा करने के लिए यहाँ की जनता से अधिक कर वसूलना शुरू किया, अधिक राजस्व वसूला, अपनी ज़रूरत की जो चीज़ें होती थी उनको यहाँ से सस्ती कीमतों पर खरीदना शुरू किया और निर्यात के लिए महत्वपूर्ण फसलों की ज़बरदस्ती किसानों से खेती करवाई। इन उदाहरणों के माध्यम से क्या बताया गया है कि किस तरह से ब्रिटिशर्स ने, अंग्रेजों ने भारतीय जनमानस को, भारतीय समाज को, भारतीय आर्थिक क्षेत्र को प्रभावित किया। इस प्रकार एक देश पर आपके क्वेश्चन भी है ये, औपनिवेशीकरण से क्या समझते हो? जब एक देश दूसरे देश पर नियंत्रण स्थापित कर लेता है, उसके राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक क्षेत्र को प्रभावित करता है, इन सभी क्षेत्रों में कई बदलाव आते हैं, यह प्रक्रिया ही औपनिवेशीकरण कहलाती है। यहाँ पे देखिए, मैंने बताया था आपको थोड़ी देर पहले ही कि जो चित्र होते हैं, चित्रों के माध्यम से इतिहासकार कुछ चीज़ों को अभिव्यक्त करने की कोशिश करते हैं चित्रकार। यहाँ पे देखिए, एक ब्राह्मण को दिखाया गया है और ब्राह्मण जो ब्रिटेनिया है, ब्रिटेन की शक्ति का प्रतीक, तो ब्रिटेनिया को जो भारतीय शास्त्र हैं, भारतीय जो उपने, उप, उपनिषद हैं या भारतीय जो पौराणिक जो ग्रंथ हैं वो भेंट कर रहे हैं। और यह जो तैयार किया गया चित्र है ये जेम्स रेनेल द्वारा जो पहला नक्शा भारत का तैयार किया गया था उसका ये आवरण चित्र है। तो यहाँ पे क्या दिखाने की कोशिश की गई है कि जो भारतीय जनता है वो खुद समर्पित हो रही है। भारतीय जनता चाह रही है कि अंग्रेज यहाँ पर आएं और यहाँ शासन करें, उनको मुक्ति का मार्ग दिखाएं। लेकिन क्या वास्तव में ऐसा था? नहीं ना, क्योंकि हम जैसे जैसे आगे चैप्टर पढ़ेंगे हम देखेंगे कि यहाँ पे पहले अंग्रेज आए थे व्यापार करने के सिलसिले में और धीरे धीरे उन्होंने यहाँ पर नियंत्रण स्थापित किया। लेकिन कई बार हमें चित्रों से और इतिहास से जो जानकारी मिलती है वो कई बार अलग होती है। अब बात करते हैं नेक्स्ट हमारा आ, हम किस तरह जानते हैं, यानी जो ये हम इतिहास पढ़ रहे हैं या इतिहासकार 250 साल पहले का यदि इतिहास लिखने बैठता है तो कौन-कौन से ऐसे स्रोत होते हैं, कौन-कौन से ऐसे सोर्स होते हैं जिनकी मदद से वह इतिहास लिख सकता है। तो हम बात कर रहे हैं कुछ ऐसे स्रोतों की। तो सबसे पहले है अंग्रेजी शासन द्वारा तैयार अभिलेख। अंग्रेजों की एक आदत थी हर चीज़ को लिखने की, क्योंकि उनका ये मानना था कि जो लिखित में जो आपके पास स्रोत उपलब्ध रहेंगे, लिखित में यदि आपको सबूत उपलब्ध रहेंगे तो प्रशासन करने में काफ़ी सफलता रहेगी। तो अंग्रेजों ने उस समय जो भी नीतिगत फैसले लिए, जो भी उनके निर्देश होते थे, जांच होती थी, सहमति होती थी, उन सबको लिखना शुरू किया। और आज हम देखते हैं कि इसी के कारण कार्यालय में जो ज्ञापन है, टिप्पणी है, प्रतिवेदन है, उनकी परंपरा का जन्म हुआ, उनकी संस्कृति का जन्म हुआ। यानी सिंपल सी बात है कि अंग्रेजों ने अपने शासन काल के दौरान कई फैसले लिए, कई निर्णय लेने के साथ साथ बैठकों में जो सलाह मशवरा होता था उन सबको लिखना शुरू किया। और आज जो वो लिखित स्रोत हैं वो हमारे लिए इतिहास को लिखने का एक अच्छा साधन है। उन्होंने इन अहम दस्तावेजों और पत्रों को संभाल कर रखा। किन्होंने? अंग्रेजों ने। और इन दस्तावेजों को संभाल कर रखने के लिए जितने भी शासकीय संस्थान होते थे, जैसे कि तहसील के दफ्तर, कलेक्ट्रेट, कमिश्नर के दफ्तर, प्रांतीय सचिवालय, कचहरी में रिकॉर्ड रूम बनाए गए। यानी अगर क्वेश्चन आए कि अंग्रेजों ने किस तरह से जो लिखित सामग्री होती थी, दस्तावेज होते थे, उनको सुरक्षित रखा, तो हमने देखा कि उन्होंने रिकॉर्ड रूम बनाए तहसील में, कलेक्ट्रेट में, इसके अलावा कमिश्नर के दफ्तर में, प्रांतीय सचिवालय में, और इन्हीं के साथ साथ उन्होंने अभिलेखागार व संग्रहालय जैसे संस्थान भी बनाए, आर्काइव बनाए, अभिलेखागार बनाए, जिनमें ये जो सार्वजनिक दस्तावेज होते थे इनको सुरक्षित रखा जाता था। यहाँ देखिए ये चित्र दिखा रखा है भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार का, जो कि 1920 के दशक में बनाया गया था। और अंग्रेजों के लिए ये अभिलेखागार, ये संग्रहालय इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण होते थे कि इन वायसराय का जो निवास स्थान था उसके बिल्कुल समीप ही यह स्थित थे। अब बात करते हैं कि 19वीं सदी की शुरुआत में जो ये अभिलेखागार बनाए गए थे उनके महत्व को बताया गया है कि अभिलेखागार में 19वीं सदी की शुरुआत में अगर हम देखें तो प्रशासन की एक शाखा से दूसरी शाखा के पास भेजे गए पत्र, भाई जो प्रशासन होता है उसमें एक शाखा दूसरी शाखा से संबंधित होती है। माना कि जो शिक्षा विभाग है, शिक्षा विभाग को काम पड़ सकता है वित्त विभाग से, और वित्त विभाग के साथ साथ उसे जल संसाधन विभाग से भी काम पड़ सकता है। तो इस तरह जो परस्पर विभाग एक दूसरे से जो पत्र के माध्यम से संवाद करते हैं, तो उन पत्रों को, ज्ञापनों को, जिलाधिकारियों द्वारा तैयार किए गए नोट्स व रिपोर्ट को अभिलेखागारों में रखा जाता था। और हम इन अभिलेखागारों में इन जो भी ये राष्ट्रीय दस्तावेज हैं, जो भी ये सरकारी दस्तावेज हैं, इनको देख सकते हैं। नेक्स्ट बताया गया है कि खुशनवीस होते थे। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। आर्काइव तो पूछा ही जाता है, आर्काइव या अभिलेखागार क्या होते थे। तो हमने बताया कि अभिलेखागार में जो सार्वजनिक दस्तावेज थे, उदाहरण दे देना किस तरह के पत्र होते थे, अधीनस्थों को लिखे हुए, एक दूसरे विभाग को लिखे हुए नोटिस, रिपोर्ट्स वगैरह, इनको सुरक्षित रखा जाता था। इसी तरह से खुशनवीस होते थे। ये खुशनवीस क्या होते थे, इनको सुंदर ढंग से लिखना आता था। और ये जो सुलेख नवीस होते थे, ये दस्तावेजों को, ये जो दस्तावेज होते थे, इनकी सावधानी पूर्वक नकल बनाने का कार्य भी किया करते थे। तो हमने देखा खुशनवीस और अभिलेखागार कि किस तरह से अंग्रेजों के समय के जो दस्तावेज हैं वो इतिहासकारों के लिए मदद करते हैं। दूसरा हम देख रहे हैं सर्वेक्षण कार्य कि अंग्रेजों के द्वारा, अंग्रेजों ने जब भारत में आए तो सबसे पहले सर्वेक्षण कराने का कार्य किया, क्योंकि उनका ये मानना था कि जब तक हम किसी नए देश की भौगोलिक स्थिति को, वहाँ के जो मानवीय संसाधन हैं, वहाँ की जनता की स्थिति को, आर्थिक स्थिति को नहीं जांच परख लेते, तब तक हम किसी दूसरे देश को अपने अधीन नहीं बना सकते। तो उन्होंने कई तरह के सर्वेक्षण करवाए, जैसे कि राजस्व सर्वेक्षण, वानस्पतिक सर्वेक्षण, प्राणी वैज्ञानिक सर्वेक्षण, पुरातात्विक सर्वेक्षण, मानव शास्त्रीय सर्वेक्षण व वन सर्वेक्षण। और इन सर्वेक्षणों के माध्यम से विभिन्न प्रकार के तथ्य एकत्रित किए, जैसे कि राजस्व सर्वेक्षण के द्वारा उन्होंने ये जानकारी प्राप्त की कि कहाँ-कहाँ पर धरती की सतह कैसी है, मिट्टी की गुणवत्ता कैसी है, स्थानीय पेड़ पौधे जीव जंतु कौन-कौन से हैं। इसी तरह से हम देखते हैं कि हर 10 साल में जो जनगणना होती है, हर 10 साल में होती है ना जनगणना, 1881 से, तो हर 10 साल में जो जनगणना होती है वो भी अंग्रेजों के शासनकाल से ही प्रारंभ हुई। और जनगणना के माध्यम से उन्होंने लोगों की संख्या, जाति, इलाके और व्यवसाय के बारे में जानकारी इकट्ठा करना शुरू किया। और जो ये विभिन्न प्रकार के सर्वेक्षण कराए गए, उनसे जो आंकड़े मिले, उन आंकड़ों से इतिहासकारों को उस समय की स्थिति को लिखना आसान हुआ। यहाँ पे चित्र दिखाया गया है कि बंगाल में किस तरह से मानचित्रण का और सर्वेक्षण का कार्य चल रहा है। यह तस्वीर जेम्स प्रिंसेप के द्वारा बनाई गई है और 1832 की यह तस्वीर है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं अन्य स्रोतों की। भाई हमने कहा कि जो अंग्रेजों के द्वारा लिखे गए जो सरकारी दस्तावेज हैं, उस समय ऑफिस में जैसे काम होता था, प्रशासन के जो दस्तावेज होते थे, उन्हीं के साथ साथ और भी जो सर्वेक्षण कार्य के द्वारा रिपोर्ट प्राप्त होती थी, ये सभी इतिहासकारों को उस समय का इतिहास जानने में मदद करते हैं। लेकिन वही प्रश्न अब उठता है कि उस समय जो भारतीय आम जनता थी, आम जो समुदाय था, उनके मन में क्या चल रहा था, इसकी झलक तो हमें ये सरकारी दस्तावेज नहीं दे सकते हैं। तो वहाँ जो आम जनमानस है, उसकी पीड़ा को दर्शाने के लिए, उसकी इच्छा को दर्शाने के लिए, उसकी भावनाओं को दर्शाने के लिए भी कई अन्य स्रोतों की मदद ली जा सकती है। तो सरकारी रिकॉर्ड्स के अलावा लोगों की जो डायरियाँ हैं, कई लोगों को डायरी लिखने की आदत होती है, अभी भी लोग निजी डायरियाँ लिखना पसंद करते हैं। तो जो लोगों की डायरियाँ हैं, तीर्थ यात्राएं हैं, उनका वर्णन है, यात्रियों के जो संस्मरण हैं, मतलब यात्रावर जो होते हैं, यात्रा के दौरान उनके क्या-क्या अनुभव रहे, तो ये जो संस्मरण हैं, महत्वपूर्ण लोगों की जो आत्मकथाएं हैं, वे स्थानीय बाजारों में बिकने वाली लोकप्रिय पुस्तकें हैं, ये आदि महत्वपूर्ण स्रोत हैं जिनके माध्यम से हम उस समय के लोगों की, आम जनता की, आम समुदाय की भावना का पता लगा सकते हैं। तो बच्चों, हमारा चैप्टर यहीं पे कंप्लीट होता है।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा छः में विज्ञान विषय में भोजन, यह कहाँ से आता है, भाग तीन। कक्षा सात में हमारा पर्यावरण विषय में पर्यावरण परिचय व कक्षा आठ में सामाजिक विज्ञान विषय में कैसे, कब और कहाँ तारीखें कितनी महत्वपूर्ण होती हैं। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा छः में गणित विषय में अपनी संख्याओं की जानकारी परिचय। कक्षा सात में हमारा पर्यावरण विषय में प्राकृतिक और मानवीय पर्यावरण।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Starlight Ed India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है। बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपना सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके मन में यदि कोई सुझाव आता है या किसी भी तरह की कोई शंका है आपको, तो हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot SHIKSHADARSHAN बीस इक्कीस at the rate Gmail dot com और डाक का एड्रेस है निदेशक, राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur तीन एक तीन शून्य शून्य एक।